इस कहानी को एक बार आप पूरा जरूर सुनियेगा एक केकड़ा समुद्र के किनारे चल रहा था और पीछे पलट कर देखने पर अपने पैरों के निशान देखकर वो काफी खुस हो रहा था फिर अचानक से एक लहर आई और उसके पैरों के निशान मिट गए तो केकड़े ने लहर से कहा ए लहर मैं तो तुझे अपना समझता था पर तुझसे मेरी ये खुशी देखी नहीं गई तो लहर ने जवाब दिया कि एक केकड़ा तु मेरा अपना है तेरे पैरों के निशान को देखकर शिकारी तुझे पकड़ने आ रहे थे इसलिए मैंने इन तेरे पैरे के निशान को मिटा दिया तो कहने का अर्थ ये है कि आपको अपने लाइफ में कभी किसी को ब्लेम मत करिये पहले आप अच्छे से समझ लीजिए और सारी चीजे कर लीजिए फिर ब्लेम करिये कभी कभी क्या होता है कि बिना समझे बिना जाने हम लोगों से बैर कर लेते हैं जिस तरीके से मकान में दरार आने से दरार को सही किया जाता है मकान ने गिराया जाता है उस तरीके से रिस से खतम किये जाते हैं